हेलो दोस्तों, आज हम आपको बताएँगे वट सावित्री व्रत कब है और यह व्रत आप कब करेंगी, किस डेट में और इसका महत्व क्या है और ये किस महीने में किया जाता है, ये सारी जानकारी हम आपको देंगे। यदि आप इस व्रत को करने जा रहे हैं तो इस व्रत को कैसे करेंगे, ये सारी जानकारी देंगे। तो आइए शुरू करते हैं दोस्तों। दोस्तों, हिंदू धर्म में ज्येष्ठ मास की अमावस्या के दिन वट सावित्री व्रत रखा जाता है। इस दिन महिलाओं द्वारा उपवास रखा जाता है, जो बरगद के पेड़ की पूजा करती हैं। शास्त्रों के अनुसार वट सावित्री व्रत को करवा चौथ के जितना ही महत्वपूर्ण बताया गया है। शास्त्रों का कहना है कि ऐसा माना जाता है कि ज्येष्ठ अमावस्या के दिन सावित्री, जिन्हें देवी का अवतार माना जाता है, क्योंकि वह अपने मृत पति सत्यवान को यमराज से वापस ले आई थी, तब से विवाहित महिलाएँ हर साल ज्येष्ठ मास की अमावस्या के दिन वट सावित्री का व्रत रखती हैं और अपने पति की लंबी उम्र की कामना करती हैं। तो दोस्तों, आइए अब जानते हैं वट सावित्री व्रत की तिथि क्या है, यह किस दिन पड़ेगा। ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि का प्रारंभ 18 मई सन 2023 से ही रात को नौ बजकर बयालीस मिनट पर हो रही है, लेकिन उदया तिथि में हर त्यौहार किया जाता है, इसलिए यह हम 19 मई को यह व्रत होगा। दिन शुक्रवार के दिन रखा जाएगा यह व्रत। वट सावित्री व्रत का पूजा मुहूर्त क्या होगा दोस्तों, आइए ये भी बताते हैं आपको। 19 मई सुबह सात बजकर उन्नीस मिनट से दस बजकर बयालीस मिनट तक पूजा का शुभ मुहूर्त है। दोस्तों, इस मुहूर्त में आप पूजा करेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा फल प्राप्त होगा। तो दोस्तों, अब बताते हैं वट पूर्णिमा व्रत पूजा विधि के बारे में। दोस्तों, वट सावित्री व्रत के दिन सुहागिन महिलाएँ सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करके एकदम साफ वस्त्र पहनकर तैयार हो जाती हैं। फिर वे दिन के व्रत का संकल्प लेती हैं और श्रृंगार करके पूरी अच्छी तरीके से तैयार होती हैं और इस दिन हो सके सोलह श्रृंगार महिलाओं को करना चाहिए। वे इस दिन पीला सिंदूर का इस्तेमाल करना चाहिए उनको, क्योंकि पीला सिंदूर बहुत ही शुभ माना जाता है। इस दिन बरगद के पेड़ के नीचे सावित्री, सत्यवान और यमराज की मूर्ति भी रखनी चाहिए, यदि हो सके तो उसको भी रखने। इसके साथ ही पेड़ में रक्षा सूत्र भी बांधा जाता है, कच्चा धागा या जो रील होती है उसको भी ले सकते हैं, इससे फेरे किए जाते हैं। और इस दिन काले चने हाथ में लेकर कथा सुननी चाहिए व्रती को। इसके बाद कथा सुनकर पूजा को करने के बाद पुजारी को दान देना चाहिए या किसी ज़रूरतमंद को आप दान दे सकते हैं, पंडित जी को दान दे सकते हैं।
आप जो भी जैसे चाहें वैसे दान कर सकते हैं, अपनी श्रद्धा के अनुसार जैसा आपके पास हो यथास्थिति वैसा दान ज़रूर करना चाहिए। और ध्यान रहे, इस दिन सुहाग की सामग्री ज़रूर दान करें, साथ में थोड़ा सा अन्न और कुछ दक्षिणा भी ज़रूर साथ में रखें दान करते समय। इस तरीके से पूजा विधि के बारे में जो भी पूजा सामग्री होती है हमने आपको इस वीडियो में बता दिया है। कैसे करेंगे वट सावित्री का व्रत? इस दिन महिलाएं बरगद के पेड़ की पूजा करती हैं, उसकी परिक्रमा करती हैं और पेड़ के चारों ओर कलावा बांधती हैं और बरगद के पेड़ पे चावल, जल, फूल, अक्षत ये सारी चीज़ें चढ़ाते हैं, सिंदूर छिटकते हैं। पेड़ के तने को चने के साथ में निगला जाता है, उन्हें चबाया नहीं जाता है, ऐसे ही निगल लिया जाता है। ग्यारह चने और बारहवां होता है उसका तना। हमारे यहाँ तो ऐसे ही होता है दोस्तों। आपके यहाँ ये पूजा किस तरीके से की जाती है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। तो ये थी वट सावित्री व्रत की पूजा विधि और यह व्रत आप किस दिन किस मुहूर्त में करेंगे और यह कब पड़ता है, सारी जानकारी हमने आपको इस वीडियो में दी है। तो आशा करते हैं वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जय माता दी।